दोस्तों, बजट के अंदर इस्तेमाल होने वाले इंग्लिश के जो कठिन वर्ड हैं उनका हिंदी में आसान सा मतलब समझने के लिए इस वीडियो को ज़रूर देखें। दोस्तों, इस वीडियो के अंदर हम बजट के अंदर जो कठिन वर्ड इस्तेमाल होते हैं उनका एकदम सीधा हिंदी में उनका मतलब समझाएंगे। पहला जो है दोस्तों, finance bill, budget estimate, fiscal deficit, revenue deficit, custom duty, consolidated fund, revenue expenditure, corporate tax और दोस्तों excise duty, short term gain आदि जितनी भी इंग्लिश की जो ये वर्ड है जो बजट के अंदर यूज़ होते हैं, इनके जो शॉर्ट मतलब हैं उनके बारे में हम इस वीडियो में जानने वाले हैं। सबसे पहले दोस्तों फाइनेंस बिल यानी कि वित्त विधेयक। फाइनेंस बिल का मतलब होता है वित्त विधेयक। वित्त विधेयक क्या होता है दोस्तों? बजट पेश होने के बाद संसद में सरकार फाइनेंस बिल पेश करती है। इसमें सरकार की कमाई का ब्यौरा होता है। इसके अंदर दोस्तों सरकार की जितनी भी कमाई है उसके बारे में सब कुछ रिकॉर्ड जो है आपके इस वित्त विधेयक के अंदर होता है, जिसको हम फाइनेंस बिल बोलते हैं। नेक्स्ट है एप्रोप्रिएशन बिल यानी विनियोग विधेयक। दोस्तों इसके अंदर फाइनेंस बिल के साथ ही एप्रोप्रिएशन बिल भी पेश किया जाता है। इसमें सरकार के खर्च का ब्यौरा होता है। सरकार के द्वारा जितना भी खर्च किया जाता है उसका ब्यौरा जो है वो आपके फाइनेंस बिल के अंदर, एप्रोप्रिएशन बिल के अंदर पेश किया जाता है। अगला है बजट एस्टिमेट यानी बजट अनुमान। तो दोस्तों आने वाले वित्त वर्ष यानी फाइनेंशियल ईयर में सरकार जो कमाई और खर्च का अनुमान बताती है उसे बजट एस्टिमेट कहते हैं। सरकार के द्वारा आगे आने वाले जो वित्त वर्ष हैं उसके अंदर दोस्तों फाइनेंशियल ईयर में जो सरकार की कमाई और खर्च का जो अनुमान है उसे ही हम बजट एस्टिमेट कहते हैं। अगला है रिवाइज्ड एस्टिमेट यानी संशोधित अनुमान। तो दोस्तों पिछले वित्त वर्ष में सरकार ने कमाई और खर्च का जो अनुमान लगाया था उसे फिर से संशोधित करके पेश करती हैं, उसे रिवाइज्ड एस्टिमेट कहते हैं। एक्चुअल यानी वास्तविक। एक्चुअल का मतलब होता है वास्तविक। दो साल पहले सरकार ने असल में जितना कमाया है और जितना खर्च किया है उसे एक्चुअल कहते हैं। अगला है फिस्कल डेफिसिट यानी राजकोषीय घाटा। सरकार की कमाई कम है और खर्च ज़्यादा है यानी सरकार घाटे में है तो उसे फिस्कल डेफिसिट कहते हैं। फिस्कल सरप्लस यानी राजकोषीय मुनाफा। सरकार की कमाई ज़्यादा है और खर्च कम है यानी सरकार फायदे में है तो उसे फिस्कल सरप्लस कहते हैं।
रेवेन्यू डेफिसिएट यानी राजस्व घाटा। सरकार ने कमाई का जो टारगेट सेट किया था लेकिन उतनी कमाई नहीं हुई है तो उसे रेवेन्यू डेफिसिएट कहते हैं। टैक्स यानी कर। टैक्स दो प्रकार के होते हैं, direct tax, indirect tax. Direct tax वो टैक्स जो सरकार आम आदमी से सीधे लेती है, जैसे income tax, corporate tax, property tax. Indirect tax वे टैक्स जो आम आदमी से इनडायरेक्टली लिया जाता है, जैसे excise duty, custom duty, service tax इत्यादि। नेक्स्ट है इनकम टैक्स यानी आयकर। टैक्स आपकी कमाई पर लगता है, इसके अलावा कहीं इन्वेस्टमेंट किया है और उस पर ब्याज मिल रहा है तो उस पर भी आपको इनकम टैक्स देना होता है। अगला है कॉरपोरेट टैक्स। कॉरपोरेट कंपनियों या फर्मों को अपनी कमाई पर सरकार को टैक्स देना होता है, इसे ही कॉरपोरेट टैक्स कहा जाता है। नेक्स्ट है एक्साइज ड्यूटी यानी उत्पाद शुल्क। देश के अंदर ही बनने वाले सामानों पर जो टैक्स लगता है उसे एक्साइज ड्यूटी कहते हैं। इसे अब जीएसटी में शामिल कर लिया गया है, लेकिन पेट्रोल, डीजल और शराब पर अब भी एक्साइज ड्यूटी लगती है। नेक्स्ट है कस्टम ड्यूटी यानी सीमा शुल्क। जो भी सामान दूसरे देश से आ रहा है या फिर दूसरे देश जा रहा है यानी इंपोर्ट एक्सपोर्ट पर कस्टम ड्यूटी लगती है। कंसोलिडेटेड फंड यानी समेकित कोष। सरकार जो भी कमाती है उसे कंसोलिडेटेड फंड में रखा जाता है। इससे पैसा निकालने के लिए संसद की मंजूरी जरूरी होती है। नेक्स्ट है कंटीजेंसी फंड यानी आकस्मिक कोष। अचानक जरूरत पड़ने पर सरकार जिस फंड से पैसा निकालती है उसे कंटीजेंसी फंड कहते हैं। इससे पैसा निकालने के लिए संसद की मंजूरी जरूरी नहीं होती है। रेवेन्यू एक्सपेंडिचर यानी राजस्व व्यय। देश चलाने के लिए सरकार को जिस खर्च की जरूरत होती है उसे रेवेन्यू एक्सपेंडिचर कहते हैं। ये खर्च सब्सिडी देने, सैलरी देने, कर्ज देने, राज्य सरकार को ग्रांट देने में होता है। कैपिटल एक्सपेंडिचर यानी पूंजीगत व्यय। ऐसा खर्च जिससे सरकार को कमाई होती है उसे कैपिटल एक्सपेंडिचर कहते हैं। ये खर्च सरकार किसी तरह के इन्वेस्टमेंट में या स्कूल, कॉलेज, सड़क, अस्पताल बनाने में करती हैं। शॉर्ट टर्म गेन यानी अल्पकालीन पूंजीगत। जब कोई शेयर बाजार में एक साल से कम समय के लिए पैसा लगाकर उस पर मुनाफा कमाता है तो उसे शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन कहते हैं।
लॉन्ग टर्म गेन यानी दीर्घकालिक पूंजीगत लाभ। जब कोई शेयर बाजार में एक साल से ज़्यादा वक्त तक पैसा लगाकर उस पर मुनाफा कमाता है तो उसे लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन कहते हैं। डिसइन्वेस्टमेंट यानी विनिवेश। जब सरकार सरकारी कंपनियों की कुछ हिस्सेदारी बेचकर कमाई करती है तो उसे डिसइन्वेस्टमेंट कहते हैं। दोस्तों, अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को ज़रूर लाइक करें और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो इसी प्रकार की नॉलेज वाली वीडियो देखने के लिए दोस्तों हमारे चैनल को ज़रूर SUBSCRIBE करें। धन्यवाद। जय हिंद।